हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे about the decarboxylation of the carboxylic acid, कि कार्बोक्सिलिक एसिड से कैसे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर को निकलती है। डीकार्बोक्साइलेशन का मतलब होता है कि सी ओ टू जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका डी का मतलब होता है उसका रिमूवल, उसका बाहर निकलना। तो डीकार्बोक्साइलेशन के दो मेथड्स होते हैं, ठीक है, दो मेथड्स होते हैं किसके, कि removal from the carboxylic acid. Firstly क्या होता है, decarboxylation is the removal of carbon dioxide from the carboxylic acid salt. Mainly क्या होता है, पहले कार्बोक्सिलिक एसिड जो होती है उसका सॉल्ट बनाया जाता है जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट कहलाता है। अब उस सॉल्ट में से डीकार्बोक्साइलेशन होती है। डीकार्बोक्साइलेशन मतलब रिमूवल ऑफ सी ओ टू अब उस कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट से होगा ना। इसके मेन इंपॉर्टेंट मेथड्स है, first method is the by soda lime. Soda lime के साथ रिएक्शन करने से डीकार्बोक्साइलेशन होती है। सोडा लाइम क्या होता है, एन ए ओ एच के साथ जब कैल्शियम ऑक्साइड हम दे दें किसी चीज़ को, ठीक है। और second is the very important, this is the Kolbe's electrolysis process, ठीक है। ये हमने दोनों पढ़ने हैं method of decarboxylation of the carboxylic acid में। So first is the by soda lime. Soda lime से कैसे डीकार्बोक्साइलेशन होती है हमने इस बारे में पढ़ना है। तो फर्स्टली हमें पता है कि आपको कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट बनाना है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, जो C H three C O O H, suppose मैंने यहाँ पर ये एसिड ले ली, ठीक है, एसिटिक एसिड ले ली। अब इससे आपको फर्स्टली तो आपको सॉल्ट बनाना है, तो आप क्या करोगे, तो आप एन ए ओ एच के साथ इसकी रिएक्शन करवा दोगे और आपको क्या मिलेगा, C H three C O O negative and N A positive. Now जो ये चीज़ है यहाँ पर लिखी हुई, जो ये C H three C O negative and N A है, वो क्या है, salt of, this is the salt of carboxylic acid, this is the salt of carboxylic acid, okay. Now ये वाली कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट हमारा हो गया। अब बात करते हैं कि इससे अब डिकार्बोक्साइलेशन कैसे होगी। ना इससे डिकार्बोक्साइलेशन कैसे होती है, बाय the soda lime जो प्रोसेस है, C H three C O O negative and N A positive, ये जो हमारा सॉल्ट है उसे हम ले लेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा आपका जो सोडा लाइम डालोगे इसमें। सोडा लाइम क्या है, एन ए ओ एच, ठीक है, N A O H, soda lime भी लिख सकते हो आप, या फिर N A O H and C A O का कॉम्बिनेशन लिख सकते हो ना। अगर ये हमने डाल दिया तो ये this is the, और दूसरे स्टेप में क्या करना है, एक और चीज़ आपको हीट करनी है। ये सोडा लाइम दे के, जो आपका सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड है उसमें आपको सोडा लाइम देना है। उसके बाद ये चीज़ क्या हो जाती है, ध्यान से देखना, आपका बनेगा आपका यहाँ से दो एन ए, यहाँ से N A and O, N A and oxygen यहाँ से जाएगा, मैं इससे दिखाती हूँ, एन ए एंड ऑक्सीजन यहाँ से जाएगा, ठीक है, इस वाली चीज़ से एन ए एंड ओ चला गया, एंड दूसरी तरफ से आपका क्या जाएगा, सी ओ ओ एन ए, ठीक है, दूसरी तरफ से आपका जाएगा सी ओ ओ एन ए, ये वाला पार्ट निकाल दो इसका, ठीक है। नाउ अब यहाँ देखो, यहाँ सी ओ ओ एन ए है, यहाँ पर एन ए ओ है, तो ये कंपाउंड क्या बना आपके पास, ठीक है, ये कंपाउंड आपके पास क्या बना, this is the N A two, क्योंकि सोडियम क्या है, सोडियम आपके पास तो है, N A two C O three आपके पास मिल गया, एंड साथ में क्या बना, साथ में यहाँ सी एच थ्री था और एक हाइड्रोजन यहाँ पर था, देखो एन ए ओ और यहाँ से एन ए सी ओ ओ ने मिलके बनाया N A two C O three, but यहाँ पर सी एच थ्री है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, तो इसका क्या बना यहाँ पर, this is the C H four. यहाँ पर क्या, अ, प्रोडक्शन हुई साथ में आपकी अल्केन हो गई। और फर्दर क्या होता है, फर्दर जो N A two C O three है उसकी जब फर्दर आप हीटिंग करते हो तो आपको क्या मिलता है, N A two O and carbon dioxide आपकी यहाँ से निकल जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो यहाँ से रिलीज़ हो जाती है। तो ये था process by the, uh, soda lime. तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख रहे होगे कि यहाँ पर क्या कितने कार्बन नंबर का अल्केन बन रहा है, जितना आपके पास स्टार्टिंग मटेरियल में था उसका एक कम कार्बन वाला आपको अल्केन मिलेगा। सपोज यहाँ पर जैसे कि हमारे वन एंड टू कार्बन थे इस कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट में, बट आपकी जब ये डीकार्बोक्सिलेशन हुई तो आपको किस कार्बन का मिला, वो कार्बन का मिला जो कि स्टार्टिंग वाले से एक कार्बन वाला लेस था, तो आपको यहाँ पे एल्केन मिल गया, ठीक है। तो ये होता है, इसमें देखा गया है कि alkane with one less carbon will be formed, जो एल्केन होगी उसका नंबर हमेशा एक लेस होगा फ्रॉम the starting material. तो इसमें ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि हाँ इससे मीथेन पूछा जाता है कि इससे मीथेन बन सकती है, तो हाँ इससे मीथेन बन सकती है, क्योंकि जब हम ये, अ, जो एसिटिक एसिड का सॉल्ट लेंगे उससे हमारी मीथेन बन जाएगी। Next method is the Kolbe's electrolysis process. Electrolysis से ही समझ जाओ कि यहाँ पे electrolytic process, electrolytic cell involve होगा, तो हमने इलेक्ट्रोलिटिक सेल, अ, बना दिया जिसमें कि ये वाला पोर्शन एनोड है, ये वाला पोर्शन आपका कैथोड है। नाउ आपको पता होगा कि एनोड के साथ पॉजिटिव, अ, चा-, बैटरी जुड़ती है, पॉजिटिव साइड जुड़ता है, एंड कैथोड के साथ, अ, यहाँ जो इलेक्ट्रोलिटिक जो सेल होता है उसमें कैथोड पर नेगेटिव होता है, एनोड पे पॉजिटिव होता है। और यह यहाँ पर ये हमारा क्या है, यहाँ पे ये हमारा सॉल्यूशन है। अब सॉल्यूशन में क्या है, यहाँ पर सॉल्यूशन में हमने डाला है C H three C O O negative N A positive, जो कि, जो कि वही सॉल्ट था हमारा, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड डाल दिया और हमने यहाँ पर वाटर डाल दिया, ये सॉल्यूशन बनाया है हमने, ठीक है, जिसमें कि जो sodium salt of carboxylic acid है वो है और वाटर है प्रेजेंट, ठीक है।
तो देखो यहाँ पर क्या होगा, in a given electrolytic cell solution is, solution क्या है, ये sodium salt of carboxylic acid and water का है। इसका मतलब इसमें कि-, कितने कितने आयंस और कौन कौन से आयंस प्रेजेंट हो गए। बिकॉज यहाँ पे वाटर है, वाटर में कौन से आयंस होते हैं, H positive and O H negative, तो H positive O H negative तो होगा ही। और बिकॉज ये अगर आयनाइज करेगी, ये अगर टूटेगा ये सॉल्ट, तो कौन से आयंस मिलेंगे, एक तरफ आप-, आपको C H three C O negative मिलेगा एंड दूसरी तरफ आपको एन ए पॉजिटिव मिलेगा। ओके ना क्या हो गया कि जो एनोड क्या है, एनोड इज़ द पॉजिटिव, आपको यहाँ से दिख रहा है anode is the positive and cathode is the negative. तो सॉल्यूशन में ये चार आयंस पड़े हुए हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि जो पॉजिटिव है उसकी तरफ को कौन से अट्रैक्ट हो गए आयंस, जो कि नेगेटिवली चार्ज्ड है, नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हो गए पॉजिटिव चार्ज वाले आयंस। अब हमें देखना है पॉजिटिव में भी हमें दो चॉइसेस है, नेगेटिव में भी दो चॉइसेस है। तो एनोड पे, एनोड पे किसकी, आपको पता है एनोड पे क्या होती है, एनोड पे होती है ऑक्सीडेशन। तो एनोड पे ऑक्सीडेशन इनमें से, इन नेगेटिव आयन में से दोनों में से किसकी होगी, तो हम यहाँ पर देखते हैं कि since anode is positive, anode positive है तो negative ion will be collected here. So out of negative में आपको दो आयंस मिल जाते हैं, ये एंड ये पर होगा तो एक ही का ऑक्सीडेशन। तो इसमें से जो C H three C O O negative वाला आयन है उसकी ऑक्सीडेशन होगी एट द एनोड। वो क्यों होगी, क्योंकि जो इसका रिडक्शन पोटेंशियल होता है वो लेस होता है then that of the O H negative. और आपको पता होगा जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होता है उसकी रिडक्शन की पॉसिबिलिटी बढ़ती है, ना कि ऑक्सीडेशन की। तो रिडक्शन पोटेंशियल ओ एच का ज़्यादा है तो ओ एच, ओ एच कहीं ना कहीं रिडक्शन में पार्ट लेने, लेने के ज़्यादा केपेबल है, but C H three C O negative का रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है तो ये ऑक्सीडेशन करवाने में ज़्यादा केपेबल है। तो यहाँ पर ये पॉजिटिव के पास एनोड पे क्या होगी, ऑक्सीडेशन हो गई C H three C O negative ions की, ठीक है। सिमिलरली एनोड पे क्या हो जाए, सिमिलरली कैथोड पे क्या हो जाएगा, कैथोड में भी हमारे पास दो आयंस है क्योंकि कैथोड इज द नेगेटिव और पॉजिटिव आयन है हमारे पास एच पॉजिटिव और एन ए पॉजिटिव। अब इन दोनों में से भी क्या होता है, एच पॉजिटिव की रिडक्शन होती है, एन ए पॉजिटिव की रिडक्शन नहीं होती कैथोड पे। ओके, तो हम यहाँ पर लिखेंगे at anode, anode and cathode की हम रिएक्शंस लिखेंगे कि क्या क्या हो रहा है एनोड एंड कैथोड पर। ओके, तो आप ये रिएक्शन लिखोगे तो फर्स्टली जो आपका एनोड है, एनोड पे आपको पता है कि जो C H three C O negative है उसकी ऑक्सीडेशन होगी। तो हम क्या करते हैं, टू मोल्स ले लेते हैं यहाँ पे C H three C O O negative ion के, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, इसकी ऑक्सीडेशन से आपको क्या मिलेगा, दो कार्बन है आपके पास, ठीक है, दो ये लगे हुए हैं, दो C H three C H three है तो ये साथ में सी एच थ्री और सी एच थ्री दोनों आपस में बॉन्ड बना लेंगे एंड प्लस आपको two moles of carbon dioxide देखने को मिलेगी। ओके, कार्बन डाइऑक्साइड क्यों? क्योंकि यहाँ से सी ओ टू निकलेगा और दो मॉलिक्यूल लिए हैं अगर आपने आयन के तो दो बार सी ओ टू निकलेगा। दो आपने ये, ये एंटिटी ली है तो C H three C H three दो बार हो गए, वो आपस में मिलके आपके पास एल्केन बनाएंगे एंड साथ में आपकी क्या होगा, का, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। एंड सिंस ये एनोड है, एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, gain of electron, sorry loss of electron. तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा तो यहाँ पे आप टू इलेक्ट्रॉन्स भी लिख सकते हो। ओके, यहाँ पे आप टू इलेक्ट्रॉन लिख सकते हो कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है। और अगर देखो तो आपको पता है, अ, जो, अ, रिएक्शन होती है वो बैलेंस्ड होनी चाहिए, उसमें चार्जेस भी बैलेंस्ड होने चाहिए। लेफ्ट में charges should be equal to the right का चार्ज। तो लेफ्ट में आपके क्या है, दो नेगेटिव चार्ज है, तो इसी वजह से ये बैलेंस भी हो गया। दो यहाँ पर, यहाँ पे भी दो नेगेटिव चार्ज आ गए। Okay, now coming to the cathode. Cathode पे क्या था, एच पॉजिटिव की रिडक्शन होनी थी, तो हमने ले लिया एच पॉजिटिव, वो भी हमने टू ले लिए। एच पॉजिटिव के रिडक्शन से क्या होगा, आपको हाइड्रोजन गैस यहाँ पे मिलेगी। और इसमें क्या होगा, कैथोड में होती है reduction and reduction is the gain of electron. तो हमने यहाँ पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन कर लिया एंड जो इलेक्ट्रिकल बैलेंस था यहाँ पर ज़ीरो चार्ज था, ज़ीरो मतलब कोई यहाँ पे चार्ज नहीं है। सो यहाँ पर पॉजिटिव, दो पॉजिटिव एंड दो नेगेटिव मिला के ये वाली लेफ्ट साइड भी आपकी न्यूट्रल होगी और ओवरऑल रिएक्शंस आपकी बैलेंस्ड हो गई। ओके, और यहाँ पर देखने वाली बात क्या है, नोट क्या है इसमें कि यहाँ पर देखो दो कार्बन एटम्स वाली कार्बोक्सिलिक एसिड थी तो आपको एल्केन भी दो कार्बन वाला ही मिला। ऑन the other hand जो ऊपर बात होती थी उसमें दो कार्बन एटम वाला सॉल्ट था तो उससे एक कम कार्बन का आपको एल्केन मिलता था। तो यहाँ पर सेम बनेगी, दो कार्बन है तो दो कार्बन का एल्केन मिलेगा। So alkane with same carbon atom will be formed. तो इसमें नोट करने वाली एक और बात क्या है, अगर हम मीथेन बनाना चाहें यहाँ पे इस मेथड से, Kolbe's इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस से, तो यहाँ पे मीथेन नहीं बनेगी। तो हम यहाँ लिख लेते हैं नोट करके कि मीथेन, मीथेन, मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर, ठीक है। C H four will not, will not, will not be produced, okay, will not be produced by this method, by this method. क्योंकि क्या है कि यहाँ पर जो बेसिक आपका एल्केन बन रहा है वो इथेन ही बनेगा, because आपको दो हमेशा ये रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है, और आप यहाँ पे दो आयंस ले रहे हो। तो ये डिफरेंस होता है कोल्बेस वाले प्रोसेस से and by the soda lime वाले प्रोसेस से। वहाँ पे एल्केन बन जाती है बट कोल्बेस में कभी आपको मीथेन नहीं बनेगी, ऊपर मीथेन बन गई थी। Now comes to the mechanism. Mechanism में क्या होगा, सबसे पहले जो प्रोसेसिंग आपकी स्टार्ट है वो होती है एट the anode. Anode से सारी रिएक्शंस यहाँ पे स्टार्ट होती है। क्या होता है जब एनोड पे रिएक्शंस आपकी हो रही है तो एनोड पे क्या है, एनोड पे आपको पता है, एनोड पे है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड का आयन। तो हम लिख लेंगे, दो हमने मोल ले ली यहाँ पे C H three C double bond O and O negative का, ठीक है। ओ नेगेटिव पे आपको पता है जो आपके पास दो चार इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब दो आपके पास लोन पेयर्स है। ना क्या होता है यहाँ पर आपको पता है लॉस ऑफ ऑक्सीडेशन हो रही है यहाँ पे और लॉस ऑफ आपके पास इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है ऑक्सीडेशन में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर से भी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, यहाँ से टू इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे आउट ऑफ these, ठीक है। यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो आपके पास क्या बन गया, यहाँ पे टू मोल्स लिए थे पहले आपने, two moles of the ion लिया था, तो C H three C double bond O and oxygen. अब क्या हुआ, जो दो है, दो यहाँ पे आयंस है, तो हर एक में से एक एक इलेक्ट्रॉन गया है, ये तभी दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकले हैं। तो हर एक में क्या होगा कि यहाँ पर कितने रह जाएंगे, सॉरी यहाँ पर सिक्स हो गए, तो यहाँ पे कितने हैं, फाइव रह जाएंगे आपके पास। यहाँ पर ये क्या बन गया, this is the radical species. आपके पास क्या बन गई, रेडिकल, रेडिकल स्पीशी बन गई, जो कि आपका एक इंटरमीडिएट होगा। और सिंस इसका अगर ऑक्टेट पूरा नहीं है तो ये फर्दर क्या करेगा, स्टेबल नहीं होगा। तो इसमें फर्दर क्या होता है इसके ऑक्टेट को पूरा करने के लिए, क्योंकि रेडिकल रेडिकल के साथ ही बॉन्ड बना दे सकता है, तो ये जो बॉन्ड है आपको पता है एक बॉन्ड में टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो उसमें से एक इलेक्ट्रॉन इधर को दे दो और एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दो, तो आपके पास ये टूट कर क्या बन जाएगा, आपके पास बनेगा यहाँ पर, यहाँ से इस कार्बन के ऊपर अगर एक रेडिकल आएगा तो यहाँ पे रेडिकल और रेडिकल क्या बन जाएगी, सी ओ टू गैस निकल जाएगी, क्योंकि एक रेडिकल यहाँ था, एक कार्बन के ऊपर रेडिकल है, तो सी डबल बॉन्ड ओ बन जाएगा। तो यहाँ से क्या हुआ कि आपका minus C O two gas का लॉस हो गया, इस तरह से हो रहा है ये, ठीक है, सी ओ टू का लॉस हो गया और आपके पास दो रेडिकल बच गए, किसके, सी एच थ्री के, सी एच थ्री के रेडिकल बच गए। अब ये क्या हो गए, दो रेडिकल मिला के आपस में C H three and C H three आपस में क्या बनाएगा, एल्केन बना देगा। तो ये था आपका एनोड पर कि क्या हो रहा है। तो एनोड पर आपने देखा कि यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकल निकल रहे हैं और सी ओ टू गैस भी निकल रही है। अब यहाँ पर क्या होगा कि जो दो इलेक्ट्रॉन एनोड से निकले थे वही अब कैथोड को सप्लाई हो गए, क्योंकि कैथोड में क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो कैथोड में क्या होगा, हम क्या लिखेंगे, एच पॉजिटिव की, क्योंकि रिडक्शन हो रही थी। अब इन एच पॉजिटिव को कौन प्रोवाइड करेगा इलेक्ट्रॉन्स, जो कि एनोड से निकले हुए ये वाले इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो मैंने ये ही टू इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कंज्यूम करवा दिए और आपको यहाँ पे एच टू गैस देखने को मिल गई, ठीक है, और यहाँ से आपकी एच टू गैस बाहर निकल गई। तो ये हुआ गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब क्या हो गया कि यहाँ पर ये नेगेटिव वाला और ये पॉजिटिव वाला जो आयंस थे वो तो कंज्यूम हो गए एट कैथोड एंड एनोड में। अब क्या हुआ, जो रिएक्शन मिक्सचर में तो हमारे पास इतने आयंस थे, तो आपका ओ एच नेगेटिव, आपका एच पॉजिटिव और C H three C O negative तो यूज़ हो गया, आपको बचा O H negative and N A positive अभी भी इस सॉल्यूशन में प्रेजेंट है। इसका मतलब ये दोनों कंबाइन करके सॉल्यूशन में क्या बनाएगी, क्या रह जाएगा लास्ट में आपके पास सॉल्यूशन में, दो एन ए पॉजिटिव है आपके पास और दो आपके पास ओ एच नेगेटिव है। तो आपके पास सॉल्यूशन में मिल गया two N A N A O H, N A O H आपका रिएक्शन मिक्सचर में रह जाएगा। सो ये थी about the Kolbe's electrolysis, electrolysis process. इसमें इलेक्ट्रोलिटिक सेल का यूज़ हो रहा है और आपने मेन इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो ये याद रखनी है कि इसमें कभी भी आप जो मीथेन है वो नहीं बना सकते। मीथेन आपकी सिर्फ और सिर्फ ऊपर वाले process that is by the soda lime से ही बनेगी। Okay, thank you so much.